हेलो फ्रेंद्स वल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल मैं नेम इस हर्जीत कौर आज हम डिसक्स करेंगे 12 जुलाई के डेली कृंट अफेयर क्वेस्टन्स तो अगर आपको इस पर्टिकुलर लेक्टर की पीडिएप चाहिए तो उसके लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज जाएगा तो शुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इंपोर्टेंट डेस 11 जुलाई को आता है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कौन सा डे है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे तो यह जो डे है वो सालिब्रेट किया जाता है ओबर पॉपुलेशन को रोकने के लिए UNDP उनाइट 27 में इसको इस्टाब्लिश करा था जब वर्ल्ड की पॉपुलेशन 5 बिलियन तक पहुँच गई थी अभी तो खेयार 8 बिलियन भी क्रॉस कर चुकी है तो इसको इस्टाब्लिश तब किया गया था जब वर्ल्ड की पॉपुलेशन 5 बिलियन पहुँच गई थी ओवर पॉ Next, Knight of the Legion of Honor, यह questions है, वो important days थे, तो first question है, Knight of the Legion of Honor, Knight of the Legion of Honor is the highest civilian award of which country, highest civilian award, कौन सी country का यह highest civilian award है, तो यह France का highest civilian award है, यह किसी भी country के civilian को दिया जाता है, जिसने वहाँ पे कोई बहुत ही अच्छा काम किया है, outstanding work वहाँ पे किया है, उस country के लिए, तो कौन सी country का है, फ्रांस का है, तो इसको, इसका जो French name है, वो क्या है, वो है, चाबलियन बीला Legion of Legion of Honor, तो यह है इसका French name, तो recently एक Indian को यह award दिया गया है, HCL Tech की है, रोशनी नादर मलहोत्रा, रोशनी नादर मलहोत्रा को recently यह award से सन्मान किया गया है, right, next step who becomes the FATF President for 2024-2026, FATF Financial Action Task Force, Financial Action Task Force की President कौन बनी है, यह जो Financial Action Task Force है, यह क्या है, यह देखती है कि किसी terrorism organization को को फंडिंग तो नहीं जा रही, यहां फिर money laundering कितनी हो रही है, उन सब चीज़ों को चक करने के लिए, उनको रोकने के लिए, यह जो organization है, यह काम करती है, तो इसमें जैसे हमने थोड़ी दर पहले पढ़ा था, कुछ दिन पहले ही gray list, black list के बारे में, तो वो भी FATF की ही होती है, black list, gray list, वो depend करता है कि कौन सी country में कितनी money laundering हो रही है, कितनी terrorist organization को किसी को funding जा रही है, उसके according gray list और black list में countries को डाला जाता है, तो अभी recently इसकी president elect हुई है, president का नाम क्या है, Elisa the Anda Madrazo, Elisa the Anda Madrazo, इसकी president बनी है दो साल के लिए, she is from Mexico, कहां से है यह, Mexico से है, यह जो है, यह July से अभी यह point हुई है, 1st of July 2024 से इसका जो है वो शुरू हुआ है, office, और कब तक रहेगा, June 2026 तक यह रहेगी, वहां की president, 1st July से लेकर, June 2026 तक की इसका जो है, वो रहेगा, office president का, कहां पे FAT, Financial Action Task Force, Next is which insurance company launches AI-powered health insurance plan, नाम क्या है, Elevate, Elevate health insurance plan है, जो के AI-powered है, artificial intelligence based, जो है, पूरा survey किया जाएगा, तो नाम क्या है, plan का important है, क्या नाम है, Elevate है, कौन सी insurance company ने इसको launch किया है, तो इसको launch किया है, ICICI Lombard में, किस ने launch किया है, ICICI Lombard में, right, Next is world's first CNG motorcycle, CNG, जो CNG पे चलेगा, आप motorcycle, गारियां तो अक्सर कर चलती है, बहुत आइम से हम सुनते आ रहे हैं, अब ये CNG motorcycle है, जो CNG पे चलेगा, ये कौन सी company ने launch किया है, कौन सी automobile company है, जिसने launch कर दिया है, ये launch कर दिया गया है, तो कौन सी company का है, ये बजाज का है, पह रड़ी launch कर दिया है, इसकी जो कीमत है, वो 1 lakh के आसपास रहेगी, 95,000 से लेकर, 1 lakh 10,000 तक इसकी जो कीमत है, वो रहेगी, Next is which aircraft offering premium economy on its narrow body aircraft, premium economy, हम जब travel करते हैं, एक तो economy class होती है, एक business class होती है, अब ये एक नई class इन्होंने निकाली है, that is premium economy, economy class है, उससे थोड़ी सी better होगी, और business class से थोड़ी सी नीचे होगी, तो दोनों के बीच में इन्होंने एक और class निकाल दी है, that is premium economy, अब economy में भी travel कर सकते हो, premium economy में भी travel कर सकते हो, और business class में भी travel कर सकते हो, तो कौन सी company ने ये launch करी है premium economy ये launch करी है एर इंडिया में एर इंडिया किसकी company है ये टाता की है एर इंडिया किसके पास है टाता के पास है पहले ये 1935 में launch करी थी टाता ने उसके बाद ये government के पास चलीगी थी अब फिर से 2022 में ये फिर से टाता के पास आ चुकी है एर इंड का Airbus A320 Neo, नाम है Airbus A320 Neo, इसका नाम है, एक्सपेक्टेड है कि August 2024 तक ही अपनी services जो है वो चालू करतेंगी, premium economy class की, next है which state won best agriculture state award for 2024, 2024 का best agricultural state award कौन सी state को मिला है, agricultural state award दिया जाता है, जिस state ने agriculture के field में बहुत ही अच्छा perform किया हो, जैसे कि sustainable development का ध्यान रखा है, irrigation facilities को increase किया है, तो उस state को दिया जाता है best agricultural state award, तो इस साल 2024 के अंदर ये कौन सी state को मिला है, तो ये मिला है, महराश्टरा state को कौन देता है ये award, ये award देती है, agricultural today magazine कौन देता है, ये award, agricultural today magazine ने, first time जब दिया था, 2008 में दिया था, तो इस साल दिया है, जो महराश्टरा state को दिया है, agricultural leadership award, शुरू किस ने किया था, agricultural today magazine तो इसके इलावा अब देखो sustainable development में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, महराश्टरा ने, no doubt, irrigation facilities को increase किया है, इसके साथ साथ एक जो important step उठाया है, बाकी चीज़ा थो चलो normal होती है, लेकिन जो important step उठाया है महराश्टरा ने, वो क्या है, launch of the country's largest bamboo mission, bamboo mission launch किया है, महराश्टरा ने bamboo mission launch किया है, जिसके तहट 21 lakh hectare का जो area है, वो इन्होंने cover किया है, under the mission bamboo, तो bamboo mission कौन से state से related है, इसके चलते हुए यह जो leadership, agricultural leadership award मिला है, तो वो महराश्टरा state को मिला है, next step where is first plant clinic and soil testing laboratory in Punjab, अब देखो यह जो news है, यह पंजाब के angle से थोड़ी जादा important है, कि पंजाब में पहला जो पंजाब क्लिनीक, सारी plant clinic and soil testing laboratory है, वो कहाँभए set up करी गई है, अब यह जो पहली है यह पहली plant clinic and soil testing laboratory है, पहली है तो important है हि है, तो यहाँपे क्या किया जाएगा, यहाँ प्री तो बंजाब में कौन से डिस्टिक के अंदर है तो यह है मोगा डिस्टिक के अंदर कौन सा डिस्टिक है मोगा डिस्टिक है next is name the first state to adopt a road safety action plan for 10 years कौन सी असी state है जिसने आने वाले 10 सालों के लिए एक road safety action plan जो है उसको adopt किया है target क्या है इसका target है कि हम 20-30 तक 50% जो road accidents है उसको कम करेंगे 50% ठीक है पूरे तो नहीं हो पाएंगे अभी 10 साल का है यह action plan 10 साल तक चलेगा लेकिन target है कि 20-30 तक 50% तक हम जो road accidents है उसको कम कर देंगे तो इसके लिए क्या किया जाएगा अच्छी सडके बनाई जाएगी साथ में traffic rules का proper ध्यान रखा जाएगा two wheelers का even के जो pedestrian होते हैं उनका भी खास ध्यान रखा जाएगा जो four wheelers होते हैं helmet की proper safety seat belts रखाना इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए road safety action plan जो है वो adopt किया है आने वाले 10 सालों के लिए कौन सी state ने first state है तो state कर नाम है राजस्थान कौन सी state ने launch किया है किसकी assistance से world bank की assistance से world bank की help से यह जो plan है वो launch किया गया है तो इसको अब तीन stages में implement किया जाएगा implement तीन stages में किया जाएगा कौन कौन सी जो पहली stage है वो है 2025 से 2027 तक चलेगी second stage 2027 से 2030 तक चलेगी और third stage रहेगी 2030 से 33 तक राइट next day Yaroslava Mahujik इनोंने world record तोड़ा है high jump का किसका world record तोड़ा है high jump का world record तोड़ा है Yaroslava Mahujik में अब कितने meter तक की height तक इनोंने high jump लगाया है जिसके चलते हुए इन्होंने world record तोड़ा है तो height है 2.10 meter की height तक इन्होंने world record बनाया है high jump का इससे पहले जो world record था वो 1987 में बना था जिसको इन्होंने अब 2024 में जाकर तोड़ा है 1987 का जो high jump का record था वो था 2.09 meter का कितने meter का था 2.09 meter का था अब इन्होंने जो high jump का record बनाया है that is 2.10 meter and she is from Ukraine कहां से यह यूकरेन से है तो अब कहां पर इन्होंने यह जो world record तोड़ा है 2.110 meter का in the palace diamond league in the palace diamond league में इन्होंने 2.10 meter की height का jump लगा कर world record तोड़ दिया है last year था 2.09 का था 1987 से वही चलता आ रहा था and she is from Mexico नहीं है यूकरेन से है she is from Ukraine right यूकरेन से है आप ठीक लेना इसको next day who is the flag bearer for palace olympic 2024 पारिश olympic 2024 में flag bearer कौन रहेगा इंडिया के लिए तो flag bearer है हमारे PV Sindhu इंडिया की कौन है PV Sindhu along with Sharad Kamal along with Sharad Kamal PV Sindhu and Sharad Kamal to be the flag bearer जो के पारिश olympics होने जा रहे हैं तो यहाँ पे chef the mission कौन होगा chef the mission है गगन नारंग गगन नारंग है chef the mission और PV Sindhu and Sharad Kamal है flag bearer अब गगन नारंग ने recently maricom को replace किया है तो important news है क्योंकि आप Paris Olympic शुरू होने जा रहे हैं तो उससे पहले आपको पता होना चाहिए chef the mission कौन है वहाँ पर flag bearer कौन है इसके बाद जब Olympics शुरू हो जाएंगे उसके बाद पिर वही medal स्वेरा वह सब चीज़ें आ चाहिए next is order of St. Andrew the Apostle order of St. Andrew the Apostle यह क्या है यह highest civilian award है यह कौन सी कंट्री का highest civilian award है पहले हमने पड़ा तक France का highest civilian award अब आता है order of St. Andrew the Apostle यह कौन सी कंट्री का highest civilian award है तो यह है रश्या का highest civilian award और रिसेंटली दिया गया है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को तो important बनता ही है क्योंकि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को दिया गया है तो important है ध्यार में रखना है कौन सी country का है और किसको मिला है वो तो याद रही जाएगा तो recently हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने वो रशिया गए थे रशिया में 22nd इंडो रशिया एन्वल समिट हुई थी कब हुई थी 8 और 9 जुलाई को यह हुई थी तो वहाँ पे जाकर यह रशिया के जो प्रेजिडेंट थे वलादीमीर पूतिन उनको मिले इन दोनों के बीच में आपसी बातचीत हुई जिसमें सबसे पहले इनोंने जो बोला था वो यही था कि जो यूक्रेन की वार में इंडिया के शोलजर्स है उनको वहाँ से बाहर निकाला जाए क्योंकि जो रशिया और यूक्रेन की वार चल रही है तो रशिया की तरफ से जो इंडिया के soldiers वहां पे engaged है तो उनको वहां से बहार निकाला जाए और रशिया भी इस चीज़ पे मान गया है और रशिया ने orders जो है वो issue कर दिये गए हैं उनको वहां से war से हटाने के इसके इलावा वहां पे हमारे जो प्राइम निस्टर थे उन्होंने इंडियन डायस्पोरा को भी address किया है इंडियन डायस्पोरा मॉस्को के अंदर जो भी हमारे इंडियन भार्ती लोग रह रहे हैं तो उन्होंने बहां पे उनको इन्होंने address किया और उनको बोला कि जो रशिया और इंडिया है they are all-weather friends, Russia हमारा इडिया का all-weather friend है, हमारा दुख सुख का साथ ही है सबतलब हर टाइम हमारी help के लिए खड़ा रहता है तो इसके साथ ही एक और important announcement करी है प्राइम जिस्टर ने वो क्या है कि रशिया में अब दो नए consulate setप किये जाएंगे रशिया के अंदर दो नए consulates set up किये जाएंगे कहां पर कजान में या केतरिन बर्ग में दो नए consulates set up किये जाएंगे और साथ ही साथ एक और target रखा है कि इंडर रशिया जो relations है उनको हमें और अच्छा बनाना है इसके इलावा रश्या ने भी इंडिया वालों का thanks बोला है कि हमारे जो बुरे टाइम पे आपने हमारी help करी है food के लिए हमें food बेजा है fuel में तो उसके लिए रश्या वालों ने भी हमारा thanks करा है और हमने एक target रखा है bilateral trade का कि हम इंडिया और रश्या का bilateral trade है हम इसको और ज्यादा strong बनाएंगे और इस trade को 2030 तक हम 100 billion US dollar का dollar तक ले जाएंगे हमने target रखा है कि 2030 तक इंडिया और रश्या का जो bilateral trade है वो कितने तक पहुंच जाएगा US dollar 100 billion तक पहुंच जाएगा इंडिया की ambassador कौन है रश्या में विने कुमार विने कुमार है हमारे ambassador रश्या में रश्या में राइग तो दाट्स ओल फर तोड़े होप यू लाइक इस सेशन इफ यू लाइक इस सेशन और प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक यू बाबाई और आव नाइस दे